नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं उत्तराखंड में एक नई वैकेंसी आई है और इसी पर आज ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो इसमें हम देखेंगे कि जो ये वैकेंसी है वो किन पदों के लिए है, कौन-कौन इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, यानी कि इसके लिए जो योग्यता है वो कितनी मांगी गई है, एज क्राइटेरिया क्या है, यानी कितने वर्ष के छात्र या कैंडिडेट इसको भर सकते हैं, सैलरी कितनी रहेगी और आवेदन कैसे करना है और आपका सिलेक्शन इसमें किस तरह से होगा, इसकी बात करेंगे। तो ये वैकेंसी जारी की गई है निदेशक आयुर्वेदिक एवं यूनानी सेवाएं उत्तराखंड द्वारा। तो चलिए देखते हैं इसमें जो पोस्ट है कौन-कौन सी है, कितनी पोस्ट हैं इसमें, ये सारी डिटेल आज की वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले अगर आप अभी हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में आपको बेल आइकन का ऑप्शन मिलेगा वहाँ पर जाकर ऑल का ऑप्शन आपको चूज़ करना है, ताकि जो सभी नोटिफिकेशन एग्ज़ाम से जुड़ी हुई वो आपको मिलती रहे। इसके अलावा आप Telegram ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उत्तराखंड की गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं किसी भी, और उससे जुड़ी हुई सभी अपडेट प्राप्त करते हैं करना चाहते हैं या एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यहाँ पर आपको एग्ज़ाम से जुड़ी हुई सभी वीडियोस मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो वैकेंसी है वो किन पोस्ट के लिए है वो देखते हैं आज हम। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ये जो विज्ञप्ति है वो जारी की गई है निदेशक आयुर्वेदिक एवं यूनानी सेवाएं उत्तराखंड देहरादून द्वारा। ये जो विज्ञप्ति है वो बनाया गया था 24 सितंबर 2020 को और इसे कल यानी कि 25 सितंबर 2020 को जारी कर दिया गया, दिया गया था। तो देखते हैं इसमें क्या कहा गया। तो देखिए यहाँ पर उत्तराखंड शासन चिकित्सा अनुभाग एक की अधिसूचना संख्या एक हज़ार सैंतालीस दिनांक 19 अगस्त 2009 द्वारा प्रख्यापित उत्तराखंड आयुर्वेदिक एवं यूनानी भैषजिक यानी कि फार्मासिस्ट सेवा नियमावली 2009 एवं उत्तराखंड शासन आयुष एवं आयुष शिक्षा अनुभाग की अधिसूचना संख्या 1125 दिनांक 25 नवंबर 2010 द्वारा प्रख्यापित उत्तराखंड आयुर्वेदिक एवं यूनानी फार्मासिस्ट संशोधन सेवा नियमावली 2010 में निहित प्रावधानों के अनुसार राज्य के राजकीय आयुर्वेदिक चिकित्सालयों में आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट के रिक्त 71 पदों पर नियमानुसार नियुक्ति हेतु पात्र अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र निम्न निर्धारित प्रारूप पर आमंत्रित किए जाते हैं। और ये प्रारूप क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा। तो पदों की संख्या इसमें घट या बढ़ सकती है। तो ये कौन से पद हैं अभी देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो टोटल पोस्ट हैं, सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर इकहत्तर, इकहत्तर पोस्ट हैं। वेतन मैट्रिक्स लेवल 6 यानी कि अराउंड पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार के बीच रहेगा यहाँ पर। अब जो इम्पोर्टेंट है इसमें कि कुल कितने पोस्ट है कैटेगरी वाइज, तो वो भी देखते हैं।
तो दोस्तों देखिए, ये फार्मासिस्ट के पोस्ट हैं और इसमें जो क्षैतिज आरक्षण दिया जाता है, जिसमें कि महिला, दिव्यांगजन, पूर्व सैनिक जो होते हैं, भूतपूर्व सैनिक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी इसके आश्रित जो होते हैं, उत्तराखंड के अनाथ बच्चे, इनको आरक्षण दिया गया, जिसमें महिलाओं को तीस प्रतिशत, दिव्यांगजन को चार, भूतपूर्व सैनिक को पाँच, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित को दो और उत्तराखंड के अनाथ बच्चों को पाँच प्रतिशत का यहाँ पर छूट दिया गया है, आरक्षण दिया गया है। यानी कि लगभग यहाँ पर पैंतालीस से छियालीस प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है। इसमें भी जो सामान्य आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग है उसमें महिलाओं के लिए तीन है, तीन पोस्ट हैं और जो जनरल कैटेगरी है, ओपन कैटेगरी है, उसमें सात पोस्ट हैं। इसके अलावा अनुसूचित जनजाति वालों के लिए ओपन कैटेगरी में एक पोस्ट है। सामान्य यहाँ पर साठ पोस्टें दी गई हैं और इसमें महिलाओं के लिए अट्ठारह हैं जो कि आरक्षण के अंतर्गत हैं, दिव्यांगजन के लिए दो है और भूतपूर्व सैनिक के लिए तीन है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित एक पोस्ट, उत्तराखंड के अनाथ बच्चों के लिए तीन पोस्ट हैं और जो कुल सैंतीस आरक्षण यहाँ पर दिया गया है वो है सत्ताईस और जो ओपन कैटेगरी यानी कि साठ में से तैंतीस जनरल वालों के लिए, बाकी के पोस्ट आरक्षित वालों के लिए हैं। टोटल यहाँ पर कुल मिलाकर इकहत्तर पोस्ट हैं, जिसमें इकचालीस पोस्ट ओपन वालों के लिए हैं और तीस पोस्ट यहाँ पर जो आरक्षित हैं उनके लिए हैं, क्षैतिज आरक्षण वालों के लिए। तो ये है पूरी पोस्ट यहाँ पर। अब अगला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर आरक्षण, यहाँ पर उत्तराखंड शासन द्वारा समय समय पर निर्गत शासन आदेशों के अनुसार आरक्षण अनुमन्य किया जाएगा, यानी कि ये स्टेट गवर्नमेंट का जो आरक्षण नियम बनाया गया है उसके तहत दिया जाएगा, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत। नंबर टू, इसमें अर्हताएँ यानी कि जो रिक्वायरमेंट है एजुकेशनल वो क्या मांगी गई है देखते हैं। तो पहला, उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा एवं परिषद, शिक्षा एवं परीक्षा परिषद उत्तर प्रदेश, इसके अलावा उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद से विज्ञान वर्ग में बायोलॉजी ग्रुप के साथ परीक्षा पास की हो, यानी कि जो आपका इंटरमीडिएट है यहाँ पर उसकी बात की गई है यहाँ पर, या इसके अलावा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण की हो, तो यानी कि इंटरमीडिएट विज्ञान वर्ग में बायोलॉजी ग्रुप के साथ। दूसरा यहाँ पर जो है वो है उत्तराखंड सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से आयुर्वेदिक या यूनानी फार्मासिस्ट का दो वर्ष का डिप्लोमा प्राप्त किया हो। तो ये नोट कीजिए, यहाँ पर आपसे दो वर्ष का डिप्लोमा मांगा गया है फार्मासिस्ट के लिए, तो अगर आपने ये किया है तो ही आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, तो इसको पहले नोट कर लीजिए। और भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड में पंजीकृत हो, तो खैर ये तो आप करवा भी सकते हैं, लेकिन अगर आपने फार्मासिस्ट का डिप्लोमा नहीं किया है तो ये पोस्ट आपके लिए नहीं है।
आगे बढ़ते हैं। अधिमानी अर्हता है। पहला इसमें प्रादेशिक सेवा में कम से कम दो वर्ष की सेवा की हो, या अगर ऐसा नहीं है तो आपने अगर एनसीसी जो है उसका बी सर्टिफिकेट जो कि स्कूलों में भी मिल जाता है, अगर आपने स्कूल में एनसीसी लिया होगा तो ये भी यहाँ पर अधिमानी अर्हता के अंतर्गत दिया गया है। तीसरा है यहाँ पर राष्ट्रीय सेवा योजना का सी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, तो इनमें से अगर आपने कुछ भी प्राप्त किया है। और इसके अलावा उत्तराखंड राज्य में किसी सेवा योजना कार्यालय में पंजीकरण यानी कि एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आपका रजिस्ट्रेशन होना आवश्यक है। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन अभी इसका रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो मुझे बताएं, मैं आपको बताऊंगा या इस पर एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा अलग से, ताकि आप आराम से इसके लिए आवेदन कर पाएँ। बात कर लेते हैं आयु की, यानी कि एज क्राइटेरिया यहाँ पर क्या दिया गया है, तो एक जुलाई 2020 के अनुसार यहाँ पर तय किया गया है, जिसमें 18 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए एक जुलाई 2020 को, इसी डेट से आपको काउंट किया जाएगा, और 42 वर्ष से एक दिन भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए इस डेट पर। तो यह है यहाँ पर एज क्राइटेरिया। उत्तराखंड राज्य की अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, पिछड़ा वर्ग और अन्य श्रेणियों के मामले में जिन्हें सरकार द्वारा छूट दिया जाता है वो अनुमन्य रहेगा यहाँ पर भी अन्य परीक्षाओं की तरह ही। शुल्क की बात करें तो आवेदन पत्र के साथ सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को जनरल और ओबीसी वालों को एक सौ पचास रुपये का बैंक चालान लेखा शीर्षक दो जीरो टू वन जीरो चिकित्सा तथा लोक स्वास्थ्य जीरो वन शहरी स्वास्थ्य सेवाएं आठ सौ और अन्य प्राप्तियां दस, अन्य प्रकरण प्राप्तियां आयुर्वेदिक के शीर्षक में जमा होंगे। तो आवेदन पत्र के साथ चालान की मूल प्रति संलग्न करना आवश्यक हो, यानी कि जो एक सौ पचास रुपये का आप चालान लगवाएंगे जनरल और ओबीसी वाले सिर्फ, तो उनके लिए है ये, बाकी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर कोई भी फीस तय नहीं की गई है। तो 150 आवेदन पत्र है जनरल और ओबीसी के लिए, जिसका फ़ोटोकॉपी यानी कि माफ़ कीजिएगा मूल प्रति लगाना है यहाँ पर, ये ध्यान में रखिएगा, फ़ोटोकॉपी नहीं मूल प्रति यहाँ पर लगाना है जो बैंक से आपको दिया जाएगा। चयन प्रक्रिया यहाँ पर देख लेते हैं। चयन प्रक्रिया में कहा गया शासन द्वारा निर्गत उत्तराखंड आयुर्वेदिक एवं यूनानी फार्मासिस्ट सेवा नियमावली 2009 के तहत एवं उत्तराखंड शासन आयुष एवं आयुष शिक्षा अनुभाग के अधिसूचना ग्यारह सौ पच्चीस पच्चीस नवंबर दो हज़ार दस द्वारा प्रख्यापित उत्तराखंड आयुर्वेदिक एवं यूनानी फार्मासिस्ट संशोधन सेवा नियमावली 2010 में निहित प्रावधानों के अनुसार चयन डिप्लोमा उत्तीर्ण करने के वर्षवार योग्यता क्रम के अनुसार मेरिट के आधार पर चयन किया जाएगा, यानी कि एग्ज़ाम नहीं होगा आपका। जो अभी डिप्लोमा की बात की थी उसके उत्तीर्ण करने के वर्षवार योग्यता के क्रम में मेरिट के अनुसार यहाँ पर आपका चयन किया जाएगा और एग्ज़ाम आपका नहीं लिया जाएगा।
अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, आवेदन पत्र भरने की तिथि, निर्धारित प्रारूप पर पूर्ण रूप से भरा हुआ आवेदन पत्र इस एड्रेस पर, ये आप नोट कीजिए, निदेशक आयुर्वेदिक एवं यूनानी सेवाएं उत्तराखंड, डांडा लखौंडा सहस्त्रधारा, सहस्त्रधारा रोड, निकट IT park, Dehradun, 20 अक्टूबर 2020 तक आप शाम 5 बजे तक यहाँ पर भेज सकते हैं। आवेदन जो है वो पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट से स्वीकार किए जाएंगे। तो ये नोट कीजिए, यहाँ पर स्पीड पोस्ट और पंजीकृत डाक से ही स्वीकार किए जाएंगे। निर्धारित तिथि एवं समय के पश्चात डाक वितरण में विलंब या किसी कारण से विलंब होने के पास आवेदन निरस्त हो जाएंगे। तो ये है अगला पॉइंट। अभ्यर्थियों के को अपने साथ क्या क्या यहाँ पर देना है ये देख लीजिए पहले, इसको ध्यान से देखिए। पहला आपका हाई स्कूल का, माफ़ कीजिएगा, पहला है यहाँ पर आपका जो आरक्षण है, जो S C S T category में आते हैं, जो भी आरक्षण का सर्टिफिकेट आपको आपके पास होगा, जो आप और एग्ज़ाम में भी यूज़ करते होंगे, तो वही यहाँ पर आपको देना है, जो कि सक्षम प्रति प्राधिकारी द्वारा निर्गत किया जाता है। हाई स्कूल की बात करें तो यहाँ पर आपको जो मार्कशीट है वो यहाँ पर आपको इसमें देना है। इसका आपको फ़ोटो कॉपी देना है, ना कि ओरिजिनल, ये ध्यान में रखिएगा। फार्मासिस्ट प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र और अंक तालिका। इसके अलावा भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड में पंजीकरण प्रमाण पत्र। इसके अलावा आपका जो मूल स्थान का निवास स्थायी निवास प्रमाण पत्र है, ये आपको देना है। उत्तराखंड राज्य के रोजगार यानी कि एम्प्लॉयमेंट ऑफिस का जो आपका पंजीकरण है उसकी फ़ोटो कॉपी देनी है। आपका कास्ट सर्टिफिकेट, निर्धारित शुल्क बैंक का चालान, स्वयं पता लिखा तेईस गुणा दस सेंटीमीटर के दो लिफाफे जिसमें पंजीकृत डाक टिकट लगे हों। खैर ये तो आप जब पोस्ट ऑफिस में जाएंगे तो खुद ही फिलअप कर देंगे, लगा देंगे। और इसके अलावा अन्य योग्यता संबंधी प्रमाण पत्र यदि कोई हो, यानी कि एनसीसी की जो बात की थी उसकी वो अगर आपके पास है, एनसीसी बी सर्टिफिकेट की बात की गई थी, और भी दो यहाँ पर दिए गए थे जो आपने देखे, तो उसमें से अगर आपके पास कोई भी योग्यता का प्रमाण पत्र है तो आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर पूरी डिटेल। अगर आपको कोई भी इसमें डाउट है तो आप नीचे कमेंट करें, आपको यहाँ पर आपके डाउट को यहाँ पर क्लियर किया जाएगा। अगर आप सेवा नियोजन कार्यालय में पंजीकरण करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं इसको। अगर आपको उसमें भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे बताएं, इसके लिए मैं अलग से कोई वीडियो बना दूंगा आपके लिए, अगर इस पर ज़्यादा कमेंट आते हैं तो। दोस्तों यहाँ पर आप अगर अभी इसका आवेदन करना चाहते हैं तो जो प्रारूप है वो मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से आपको आवेदन करना है। तो देखिए यहाँ पर जो प्रारूप है वो कुछ इस तरह का है।
और इसी में आपको यहाँ पर फिलअप करना है आवेदन का नाम, आवेदक का नाम और आरक्षण का विवरण अगर है, फार्मासिस्ट जो आपने परीक्षा उत्तीर्ण की है किस वर्ष में की है ये आपको बताना है। स्वहस्ताक्षरित पासपोर्ट साइज फ़ोटो, अभ्यर्थी का नाम, अभ्यर्थी का नाम इंग्लिश में, पिता का नाम, जन्मतिथि, पत्राचार का पता यानी कि आपका जो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो बताना है और साथ ही साथ स्थायी पता भी आपको बताना है, जो आपका स्थायी पता है जहाँ जहाँ से आप बिलोंग करते हैं। दूरभाष नंबर, आरक्षित श्रेणी जो भी है आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। क्षैतिज आरक्षण पॉइंट एट, जैसे महिलाएं, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित विकलांग, भूतपूर्व सैनिक, ये सारी चीज़ें। बैंक चालान संख्या जो आप एक सौ पचास रुपये का बैंक चालान लगाएंगे उसका जो संख्या है, डेट कब लगाया आपने, एक सौ पचास रुपये, बैंक का नाम जो भी है। शैक्षिक योग्यता आपको यहाँ डालनी है, टेंथ जो भी है, टेंथ ट्वेल्थ यहाँ पर डालनी है। फार्मासिस्ट की जो स्पेशल मांगी गई है डिप्लोमा वो यहाँ पर आपको देना है। और कितने अंक प्राप्त किए हैं आपने, वर्ष बार प्रतिशत में, प्राप्तांक पूर्णांक, उत्तीर्ण करने का वर्ष, संस्था का नाम, बोर्ड, ये सारी चीज़ें। अगर आपने हाउस जॉब या फिर इंटर्नशिप किया है तो इसकी अवधि यहाँ पर आपको बताना है तथा किस चिकित्सालय में किया है जो फार्मासिस्ट का जॉब है तो आप ये बता सकते हैं। भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड में पंजीकरण संख्या क्या है आपकी, सेवा योजन कार्यालय एम्प्लॉयमेंट ऑफिस का जो नाम है वो क्या है, किस नाम से बनाया आपने, यानी कि ऑब्वियसली अपने नाम से बनाया होगा। पंजीकरण संख्या क्या है, वैधता अवधि तीन साल की होती है, अगर वो आपकी ख़त्म हो चुकी है तो आप उसको दोबारा से बढ़ा सकते हैं, दोबारा से रिअप्लाई करके। तो इसके बाद एक घोषणा पत्र भी देना है, ये रहा घोषणा पत्र यहाँ पर, तो यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर मैं अपना नाम, पुत्र, आपके पिता का नाम, शपथ यहाँ पर शपथ लेना है, घोषणा पत्र करनी है, अभ्यर्थी अभ्यर्थी का हस्ताक्षर, दिनांक, स्थान जिस स्थान से भर रहे हैं और संलग्नों की संख्या जो कि अभी मैंने ऊपर बता दिया है, तो आप ये देख सकते हैं। तो इस प्रारूप में आपको भरना है इस पूरे फॉर्म को। इस ये प्रारूप का जो ये जो फॉर्म है इसका जो आवेदन पत्र का प्रारूप है आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैं इसको आपको इसके लिंक दे दूंगा नीचे इस प्रारूप के डाउनलोड करने का, तो आप सीधे वहाँ से डाउनलोड करके प्रिंट आउट लेके भी कर सकते हैं या फिर खुद से लिख कर भी भेज सकते हैं। वैसे प्रिंट आउट लेके करना ज़्यादा सही रहेगा। तो ये है प्रारूप पूरा और नीचे लिंक से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैं इसकी लिंक आपको Telegram ग्रुप पर दे दूंगा, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों ये था पूरा अपडेट और इसी तरह के सभी अपडेट्स प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें सभी अपडेट्स प्राप्त करने के लिए। तो तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।